आ रहा है, खबरों का भी एक्शन रहेगा। आइए पहले एक बार रिजल्ट रिव्यू अनिल जी के साथ। DLF से करें शुरुआत सर।
बिल्कुल है। DLF नतीजे मजबूत है, आप किसी भी लिहाज से देखेंगे तो आपको मजबूत नंबर नजर आएंगे। आउटलुक और भी मजबूत दिया है कंपनी ने कि आगे भी परफॉर्मेंस दमदार रहने की पूरी उम्मीद करके आप चल सकते हैं। तो ओवरऑल नंबर्स में किसी तरह की कोई कमी या कमजोरी आपको नज़र नहीं आएगी। लेकिन एक ही चीज़ है दीप जो मुझे थोड़ी सी पिंच करी, वो चौथी तिमाही में प्री सेल्स के आंकड़े जो आए हैं वो थोड़े से अनुमान से कम आए हैं। ऐसे में stock मजबूत खुल सकता है। गैप अप खुलने के बाद इसको आपको भाग के पकड़ना नहीं है, बल्कि प्रॉफिट बुकिंग करनी है।
अच्छा, ओके,
हाँ, ये ध्यान में रखें। तो गैप अप ओपनिंग पर बढ़िया चार पाँच परसेंट अगर आपको मिल जाए अच्छा, ऐसा तो प्रॉफिट बुक करिए, लेने के बजाय तो ऊपर में चढ़ के लेना नहीं है, ध्यान में। हमारा फेवरेट stock है, लगातार है, आगे भी है। इन्वेस्टमेंट के लिए, ट्रेडिंग के लिहाज से रिजल्ट्स पे जो राय होती है दोनों तरीके से होती है, तो ध्यान से सुनिए करिए कि ट्रेडर्स के लिए अलग, अलग राय होती है, इन्वेस्टर्स के लिए अलग राय होती है। तो इन्वेस्टर्स जो है उनको दिमाग नहीं लगाना, उनको होल्ड करना है। ट्रेडर्स को ऊपर गैप से खुलने पर नहीं खरीदना है। सपोर्ट लेवल का है आठ सौ पंद्रह, आठ सौ पच्चीस, दो सपोर्ट लेवल है और हायर साइड पर आठ सौ पचपन, आठ सौ पैंसठ के लेवल है, ये आप ध्यान में रखिए। तो ये है आपके लिए DLF, स्ट्रॉन्ग गाइडेंस है। और आज नंबर्स के बाद अगर ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग आए और वापस से सपोर्ट लेवल के आसपास आए तो वहाँ पे खरीदना भी बनता है आपके लिए। नीचे में खरीदिए, ऊपर में नहीं, नीचे में खरीदिए।
नीचे में खरीदिए, ऊपर में नहीं। ठीक।
JSPL Jindal steel and power के फ्यूचर्स नंबर्स उम्मीद से कम नजर आ रहे हैं। सभी पैरामीटर्स पे आप देखेंगे तो रिजल्ट थोड़े से वीक हैं, लेकिन इस stock की प्रॉब्लम है। ये stock हमेशा जो आप सोचते हो उसका उल्टा करता है। <laughs> कल stock मजबूत था, नतीजे से पहले देखिए डे हाई पर बंद हुआ, रिजल्ट आ गए वीक। अब आज रिजल्ट वीक के बाद सबको लगेगा खराब है, एक बार होगा भी, ऐसा नहीं खराब नहीं होगा, एक बार खराब भी होगा भी, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं कि ये नीचे से कब आज कल में वापस रिवर्स कर जाए।
करेक्ट,
तो ये बहुत मुश्किल है इस stock का प्रेडिक्शन करना। इस stock को प्रेडिक्ट करने का एक ही तरीका है, जो आप सोचते हो उसका उल्टा उल्टा होने वाला है, ये मान के।
उल्टा करो।
सो मेरे हिसाब से नीचे के लेवल पे शॉर्ट आउट करने में थोड़ा सा रिस्की है, सावधान रहे। मैं इसीलिए बाय सेल कॉल क्लियर नहीं दे रहा, मैं आपको लेवल्स दे रहा हूँ। नीचे में फ्यूचर्स में नौ सौ पाँच और नौ सौ बीस दो सपोर्ट लेवल है और हायर साइड पे नौ सौ पचास का लेवल है। इसको पार करके टिकेगा तो ही मजबूती बनेगी। ये आपके लिए हो गया JSPL.
ओके, तो ये है आप,
दो रिव्यू और देना चाहता हूँ जो रिजल्ट भले कल आ गए लेकिन आज रिव्यू देना चाहता हूँ। पहला है UPL, बहुत चर्चित stock कल का, कि बड़े लंबे समय बाद बहुत अच्छे नतीजे वतीजे आए, लेकिन मैं दीप एक चीज़ बताऊं, I am not impress, कोई बहुत बढ़िया कॉन कॉल नहीं हुई है।
बिल्कुल। हम्म।
मतलब रिजल्ट के बाद कमेंट्री जो है बहुत मजबूत नहीं है। ऐसा नहीं कि मतलब एकदम आप कूद कूद के ले रहे, स्पेशली stock जब छः सात परसेंट चला हो तो आज आपको ऊपर के लेवल पे मिले तो प्रॉफिट बुक करना चाहिए। मेरे ख्याल से वापस पाँच सौ बीस, पच्चीस, पाँच सौ पंद्रह आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। सो ऊपर के लेवल पे UPL में प्रॉफिट बुक करना चाहिए, लेना नहीं चाहिए। जोमेटो इसके विपरीत कल नतीजे के बाद थोड़ा कमज़ोर हुआ भी था, मार्जिन लोगों को कम लगे, लेकिन ज़्यादातर ब्रोकरेजेस के अपग्रेड्स आए और अब ये अपग्रेड सारे दो सौ पच्चीस, दो सौ पचास की रेंज के आते हुए दिख रहे हैं। ये बाय ऑन डिप्स का stock है, तो ये पोर्टफोलियो stock है। अगर आज नंबर्स के बाद वैसे तो घटना नहीं चाहिए, मेरे ख्याल से तीन चार परसेंट बढ़।